नमस्कार जी, मंत्री मंडल के मेरे सहयोगी, देश भर से, पब्लीक और पाविट सेक्टर में, हेल्थ केर से जुड़े, सभी प्रोफेशनल्स, परामेडिक्स, नर्सिंग, हेल्थ मेनेजमेंट, टेक्नलोजी और रिसर्स से चुड़े, सभी महानुभाव, देवी और सज्जनों, सबसे पहले तो, आप सभी को, दुनिया के सबसे बड़े, वेक्शिनेशन, मिशन को, सफलता पुर्वक चलाने के लिए, 130 करोड देश वासियों की तरफ से, मैं बहुत बहुत बधाई देता हूँ, भारत का हेल्थ केर सिस्टिम कितना एफिशेंट है, कि इस प्रकार मिशन ओरियेंटेड है, इसे आपने पुरी दुनिया के सामने एस्टाबिस किया है, साथियों, ये बजट बीते साथ साल से हेल्थ केर सिस्टिम को रिफॉर्म और ट्रांस्फॉर्म करने के, हमारे प्रयासों को विस्तार देता है, और जो बजट के सास्त्र के जानकार लोग हैं, वो इस बात को महसूस करते होंगे कि डे वन से हमारी बजेट हो या हमारी नीतिया हो एक कंटिनूटी है और प्रोग्रेसिव अन्फोल्मेंट है, हमने अपने हेल्थ केर सिस्टिम में एक होलिस्टिक एप्रोच को एडप किया है, आज हमारा फोकस हेल्थ पर तो है ही, वेल्नेस पर भी उतना ही अधिक है, हम इल्नेस के लिए जिम्मेदार फैक्टर्स को दूर करने, वेल्नेस के लिए समाज को प्रोच्षाइट करने और बिमारी की स्थिती में इलाज को इंक्लूजिव बनाने पर फोकस कर रहे हैं, इसलिए स्वच्च भारत मिशन हो, फिट इंडिया मिशन हो, पोशन मिशन हो, मिशन इंद्रदन्विश हो, आईश्मान भारत हो, जलजीवन मिशन हो, ऐसे सभी इनिस्टिव को हमें ज्यादा से ज्यादा लोगों तक लेकर जाना है, साथियों, जब हम हेल्ज सेक्टर में होलिस्टिक और इंक्लूजिवनेस की बात करते हैं, तो इसमें तीन फेक्टर्स का समाविस्ट कर रहे हैं, पहला, मोडरन मेडिकल साइंस से जुड़े इंफ्रास्रक्टर्चर और हुमेन रिसर्स का विस्तार, दूसरा, आयूस जैसी पारंपारिक भारतिय चिक्ट्सा पद्धतिस में रिसर्च को प्रोच्छान और हेल्ट केर सिस्टिम में उसका एक्टिव एंगेजमेंट, और तीसरा, मोडरन और फिचरिस्टिक टक्नोलोजी के माध्यम से, देश के हर व्यक्ति, हर हिस्से तक, बैतर और एफ़र्डेबल हेल्थ के सुविधाय पहुचाना, इसके लिए हमने हेल्थ सेक्टर के बजेट में काफी वृद्धि की है, साथियों, हम भारत में ऐसा हेल्थ इंफ्रास्रक्टर बनाना चाहते हैं, जो सिर्फ बड़े शहरों तक सिमीत ना हो, और आपने देखा होगा, कि विशे लेकर के, मैं लगातार दुनिया के सामने बात कर रहा हूँ, खास करके कोरोना के बाद, और मैं कह रहा हूँ, One Earth, One Health, इसी स्पिरिट को, हमें हिंदुस्तान में भी, One India, One Health, इस मिशन को भी वैसे ही, याने दूर दराज के क्षेत्रों में भी, समान व्यवस्ताय विक्सित करना है, हमारा प्रहास है, कि क्रिटिकल हेल्थ केर सुविधाएं, ब्लॉक स्तर पर भी हो, जिला स्तर पर भी हो, गाउं के नदिक भी हो, इस इंफ्रास्ट्रक्शर को मैंटेन करना और समय समय पर अपग्रेड करना बहुत जरूरी है, इसके लिए प्राइवेट सेक्टर और दूसरे सेक्टर को भी, ज्यादा उर्जा के साथ आगे आना होगा, साथियों, बेहतर पॉलिसी के साथ ही, उनका इंप्लिमेंटेशन भी बहुत आवश्यक होता है, इसके लिए जरूरी है कि ग्राउंड पर जो लोग पॉलिसी को उतारते हैं, उन पर ज्यादा ध्यान दिया जाएं, इसके लिए इस बजेट में हमने दो लाख आंगनवाडियों को सक्षम आंगनवाडियों में अप्ग्रेड करके, उन्हें और ससक्त बनाने का प्रावधान किया है, यही बात पोशन टू पॉइंट ओपर भी लाग होती है, साथियों प्राइमरी हेल्थ केर नेटवर्क को ससक्त करने के लिए, देड़ लाख हेल्थ एंड वैलनेस सेंटर्स के निर्मान का काम भी तेजी से चल रहा है, अभी तक 85,000 से अधीक, 85,000 से ज्यादा, सेंटर्स, रूटीन चेक अप, वैक्सिनेशन और टेस्ट की सुविधा दे रहे हैं, इस बार के बजेट में इनमें में इन्टल हेल्थ केर की सुविधा भी जोड़ी गई है, इसे ज्यादा से ज्यादा आबादी तक हम कैसे पहुँच सकते हैं, जागरुकता कैसे बढ़ाई जाए, इसके लिए हम सब को मिल करके आपको भी अपने प्रयास बढ़ाने ही चाहिए, शाथियो, बह्तर हेल्थ इंफ्रा सिर्फ सुविधा ही नहीं, बल्की यह हेल्थ सर्विस की डिमान भी बढ़ाता है, जो रोजगार बढ़ने का भी बहुत बड़ा माध्यम है, बीते सालों में जैसे जैसे हेल्थ सर्विसिस इसकी डिमांड बन रही है उसके अनुसारी हम स्किल्ड हेल्थ प्रोफेशनल सैयार करने का भी प्रयास कर रहे हैं इसलिए बजेट में हेल्थ एजुकेशन और हेल्थ केर से जुड़े हुमन रिसोर्स डेवलोप्मेंट के लिए पिछले साल की तुर्णा में बजेट में बड़ी वृद्धी की गई हैं मेडिकल एजुकेशन से जुड़े रिफॉर्म्स और मेडिकल कॉलेजों के निर्माण में इससे जुड़ी हमारी प्रतिवत्ता से आप सभी भली भाती परिचित हैं इन रिफॉर्म्स को टेक्नोलोजी का उप्योग करके आगे कैसे बढ़ाया जाएं क्वालिटी अब मेडिकल एजुकेशन को और इंप्रूब कैसे किया जाएं अधीक इंक्लूजीव और एफॉर्डेबल कैसे बनाया जाएं इसके लिए कुछ कंक्रिट स्टेप्स एक तय समय सीमा में आपके तरफ से लिए जाने चाहिए जात्यों हेल्थ केर से जुड़े हमारे अब्जेक्टिव्स बायो टेक्नोलोजी से जुड़ी रिसर्च मेडिसीन्स और मेडिकल एक्विप्मेंट्स में आत्मन निर्भरता के बिना हासिल नहीं हो सकते कोरोना काल में हमने ये अनुभव भी किया है जेनरिक, बल्क ड्रग्स, वैक्सीन और बायो सिमिलर्स के शेत्र में विकास की संभावनाओं को हमें टैप करना है इसलिए हमने मेडिकल एक्विप्मेंट्स और दवाओं के कच्चे माल के लिए पी एलाई स्कीम शुरूर किया है साथियों कोरोना वैक्सिनेशन में कोविन जैसे प्रेटफॉर्म के मादम से हमारी डिजिटल टेक्नोलोजी का लोहा पूरी दुनिया ने माना है आईशमान भारत डिजिटल मिशन कंजुमर और हेल्थ केर प्रोवाइडर के बीच एक आसान इंटरफेस उपलब्द कराता है इससे देश में उपचार पाना और देना दोनों बहुत आसान हो जाएंगे इतना ही नहीं ये भारत के क्वालिटी और एफ़र्डेबल हेल्थ केर सिस्टिम की ग्लोबल एक्सेस भी आसान बनाएगा इससे मेडिकल टूरिजम बढ़ेगा और देश वास्यों के लिए इनकम अपर्चुनिटीज बढ़ेगी इस वर्स के बजेट में इस मिशन को ससक्त करने के लिए आईश्मान भारत डिजिटल मिशन के नाम से एक ओपन प्लेटफॉर्म की बात की गई है इस प्रकार के नए कदमों से स्कोप और इंपेक पर हमें गंबीरता से चर्चा करनी होगी साथियों कोरोना काल में रिमोट हेल्थ केर टेली मेडिसीन टेली कंसल्टेशन लगभग डाई करोड मरीजों के लिए समाधान बन करके आया शहरी और ग्रामिर भारत में हेल्थ एक्सेस डिवाइड को कम करने में ये टेक्नलोजी बहुत काम आ सकती है अब तो हम देश के हर गाउं में फाइबर नेटवर्क पहुंचा रहे हैं 5G टेक्नलोजी भी अब आने में देर नहीं होने वाली है 5G टेक्नलोजी के उप्योग से रिमोर्ट हेल्थ केर को जमीन पर उतारने के लिए हमारे प्राइवेट सेक्टर को अपनी भागीदारी बढ़ानी चाहिए हमारे गाउं में इतनी डिस्परेंसरीज है आउसके सेंटर्स है उनको हम शेहरों के बड़े प्राइवेट और पब्लिक अस्पतालों के साथ कैसे जोड सकते हैं रिमोट हेल्थ केर और टेली कंसल्टेशन को कैसे बढ़ावा दे सकते हैं इस पर भी आपके सुझाओं का हमें इंतजार रहेगा ड्रोन टेक्नोलोजी का हेल्थ केर में अधिक से अधिक उप्योग बढ़ाने के लिए हेल्थ सेक्टर से जुड़े हमारी प्राइवेट कंप्नियों को भी आगे आना होगा साथियों आयुषकी भूमिकातों आज पुरी दुनिया भी मान रही है हमारे लिए गर्व की बात है कि दब्लु एचो भारत में अपना विश्व में अकेला ग्लोबल सेंटर अब ट्रेडिशनल मेडिसिन शुरू करने जा रहे हैं अब यह हम सभी पर निर्भर करता है कि अपने लिए भी और दुनिया के लिए भी हम आयूश के बहतर समाधान कैसे तयार करें कोरोना का यह कालखन हेल्ट केर और फार्मा के मामले में भारत के सामर्थ से दुनिया को परिचित करना रेका भी है इसलिए इस वेमिनार से टाइम लाइन के साथ जरूरी एक्षिन प्लान निकल लेगा तो मैं से बता हूँ यह बहुत बड़ी सेवा होगी और भी मैं एक बात पताना चाहूंगा खास करके प्राइवेट सेक्टर के साथियों से आज हमारे बच्चे पढ़ने के लिए खास करके मेडिकल एजुकेशन के लिए दुनिया के छोटे-छोटे देशों में जा रहे हैं वहां लेंग्वेज भी प्राब्लेम है फिर भी जा रहे हैं देशकार अर्बो खर्बो रुपिया बहार जा रहा है क्या हमारे प्रावेट सेक्टर बहुत बड़ी मात्रा में इस फिल्ड में नहीं आ सकते हैं क्या हमारी राज्य सरकारे इस प्रकार के काम के लिए जमीनों को देने में उंद्या नितिया नहीं बना सकती हैं ताकि अधिक तम डॉक्टर्स हमारे यह तयार हो परामेडिक्स तयार हो इतना ही नहीं हम दुनिया के मांग पूरी कर सकते हैं हमारे पास जो डेमोग्राफिक डिविडेन है उसका लाब इस छेत्र में हम बहुत हमारे डॉक्टरों ने पिछले चार पांच दसत से पूरी दुनिया में भारत की इज्ज़त को बहुत बढ़ाया है भारत का डॉक्टर जहां भी गया है उसने उस देश के दिल को जीता है भारत के डॉक्टर्स की टैलेंट को विश्व का सामान्य से सामान्य नागरिक पत अच्छा मानता है इसका मटलब हमारा ब्रांडिंग हो चुका है अब हमें योग्य लोगों को तैयार करने में तीजी लानी है उसी प्रकार से दुनिया की सबसे बड़ी हमारी हेल्थ एस्वर्ण स्कीम मैं इसको हेल्थ इंसर्ण स्कीम नहीं कहता हूं और वो आयुशमान भारत एश्वर्ण इंकम है भारत सरकार ने इंसर्ण स्कीम लिया हुआ है आपके अस्पताल अगर बड़े बन गए और वो गरीब व्यक्ति वहां आएगा तो उसका पेमेंट भारत सरकार की व्यवस्ता से होने वाला है आपके लिए पैसों के कारण मरीज नहीं आएंगे वो स्थितियम नहीं रही है क्या मेरे प्राइवेट सेक्टर के लोग टियर टू टियर थी सिटीज में इंफर सेक्टर के आगे आए आए आईश्मान भारत स्कीम के जो मरीज है उनके लिए स्पेशल फासिलिटी डेवलप करें आपको इंकम का कोई प्राइवेट नहीं होगा आप इंवेश्मेंट का रिटन मिलेगा यानि इतनी योजना है और इन कामों में पॉब्लीक प्राइवेट पार्टनर्शी यह हमारे देश के हिल सेक्टर को बहुत मजूद बना सकती है और आपने देखा होगा कि हमारे आईवेद इनने बहुत बड़ी प्रतिष्ठा प्राप्त की है खास करके कोरोना के कालखन में हमारे हरबल प्रोड़क जो है अद दुनिया में बहुत बड़ा एक्सपोर्ट बढ़ा है बटलब की इसके प्रति आकरशन बढ़ा है हम सब मिल करके इन योजनाओं को भी कैसे ले जाए म मैं चाहूंगा खुले मंद से लीडर्शिप रोल लेने के लिए भारत को तयार करने के लिए आप आईए सिरफ बजेट के आकड़ों से बात बनने वाली नहीं है जी और हमने अब बजेट एक महिना प्रिपोन करते हैं क्यों करते हैं क्योंकि हमें फरवरी और मार्च महिना बजेट के सारे प्रावधानों के लिए योजनाये तैयार करने में सुवीदा और एक अप्रिल से ही हमारा नया बजेट एक्चुली जमीन पर फंक्शन करने लगे ताकि हम कम समय में अधिक से अधिक आउटकम की और आगे बढ़ सकते हैं मैं आप सबका बहुत आगर से अनरोद करता हूं कि आज की चर्चा को जीवन्त बनाई है और मैं सरकार की तरफ से ज़्यादा भाशनबाजी करने के पश्में नहीं हूं मुझे तो आप से सुनना है कांग्रीट क्योंकि इंप्लिमेंटेशन करने में कभी यह चीज छूट जाती है तो 6-6 मेने तक फाइले गुमती आती है इस चर्चा से वैसी गलतियां कम से कम होगी बहुत सरलता से चीजें इंप्लिमेंट करने के बहुत सी बात हैं हमारे अपसरों को भी हमारी सिस्टीम क को भी बहुत अच्छा guidance भी ले सका आप से ताकि चीज़ें लागू कर सके तो मैं चाहता हूं कि आज दुनिया health conscious इस संकट ने बहुत बड़ा बना दिया है तब हमें ज्यादा धान देने की जरूत है मेरी आप सब को बहुत-बहुत शुक्वामना है धन्यवाद